हेलो दोस्तों गर्भावस्था के दौरान गर्भवत्य महला को खीरा क्यों खाना चाहिए कितना जरूरी है गर्भ के लिए कितना फायदेमंद है और कैसे खाने हैं यह पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हूं सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूं कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि अच्छी अच्छी जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहे दोस्तों गर्भवत्य महला को ऐसा आहर लेना जरूरी होता है जिसमें सभी तरह के पोशक्टतों मौजूद हो क्योंकि गर भावस्था के दौरान खीरा खाना भी गर्भवत्य महला के लिए बहुत फायदेमंद होता है खीरा ना सिर्फ आपको तरो ताजा रखने में मदद करेगा बलकि गर्भ में पल रहे सीशू को भी फायदे पहुंचाने का काम करेगा तो आए जानते हैं खीरा क्यों खाना ज मैगनीशियम, मैगनीश और बाइटमिन A जैसे पोसक्तत महजूद होते हैं खीरे में 95% वाटर होता है जो सरीर को हाड्रेट रखने के साथ साथ सीशू के बहतर विकास में मदद करते हैं गर्भावस्था के दौरान किसी भी प्रकार का संक्रमन गर्भ में पल रहे सीशू क लुक्सान पहुंचा सकता है दोस्तों तो खीरा गर्भवत्य महला के इम्यून सिस्टम को मजबूत करने का काम करता है जिसे बीमारियों का खत्रा नहीं रहता और गर्भ भी सुरक्षित रहता है बाइटमिन के गर्भ में पल रहे सीशू की हड्यों को मजबूत करने के लि सीशू की हड्या मजबूत हो आपका सीशू स्ट्वांग पैदा हो प्रेग्मेंसी के दौरान मूड स्विंग्स के कारण गर्भवत्य महलाओं के मूड में बदलाब होते रहते हैं कभी खुस हो जाती है और विना बजह उदास भी हो जाती है खीरे में बाइटमिन बी होता है जो दिमाग को सान्थ करके मूड फ्रेस करने का काम करता है अगर आप खीरे का सेवन करती है तो मूड स्विंग्स भी आपका कम होगा खीरे में फाइबर होता है जो गर्भवस्था के दौरान होने बाली पाचन संबंदी समस्यां से निजादि लाने में मदद करता है और नहीं हो गर्भावस्था के अंतिम तीन महिनों में वजन बढ़ने के कारण अधिकतर महिलाओं को पैरों और हाथों में सूजन की समस्या होने लगती है खीरा खाने से इस समस्या से आपको निजात मिलेगी खीरे में मौझूद पानी की मात्रा सरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकाल कर सूजन कम करने में मदद करती है प्रेगनेंसी के दवरान हार्मोनल चेंजिस के कारण कई महिलाओं के बलड में गुलकोज की मात्रा बढ़ जाती है जो गर्व में पल नहें सीसू के लिए ठीक नहीं होता खीरे में मौझूद तत्वा बलड में गुलकोज को नियंतरत रखने में मदद करता है जिससे प्रेगनेंसी के दवरान इस समस्या से बचाब होता है गर्वाबस्था के दवरान गर्वबती महला के सरीर को अतिरिक्त पानी की ज़रत होती है खीरे में 95% पानी होता है गर्वबती महला को इस दवरान ज्यादा से ज्यादा तरल पदार्थ लेने की सला दी जाती है अगर आप खीरा खाती है तो आपके सरीर में पानी की मात्रा पूरी होगी, अलग-अलग बाइटमिन्स भी आपको मिलेंगे, मिनरल्स भी मिलेंगे और कोई नुकसान भी नहीं होगा खीरे में कैलरी की मात्रा बहुत कम होती है दोस्तों, जो मोटापा कम करने में मदद मिलेगी, कई महिलाओं का सरीर भारी हो जाता है, वजन जादा बढ़ जाता है प्रेगनेंसी के दौरान अधिकतर महिलाओं का वजन और नियंत्रत होने ही लगता है जिसे दिलिब्री के बाद नियंत्रत करना पहुत मुश्किल होता है शुर्वात से ही आपको इसका ध्यान रखना चाहिए बौडी पर जमा चर्वी गर्मे पल्द है सिसु के दिये ठीक न मिलेंगे दोस्तों अब आपको समझ आ गया होगा खेरा कितना जरूरी है एक प्रेगनेंट महला के लिए मैं आसा करती हूं आप खेरे का से बन जरूर करेंगी टाकि सीसु का विकासा ही तरीके से हो और घरभाविस्था के दौरान आपको भी कोई दिकत नहीं हो ये वीडि आपको लाइक शेर करना ना भूलें आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू वेरे मच